Hi friends, welcome back to my channel sony's kitchen. आज की इस वीडियो में मैं आप लोग के लिए लेकर के आई हूँ मिसल पाव की रेसिपी। पाव की रेसिपी मेरे प्रीवियस वीडियो में मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। आज हम बनाएंगे मिसल, जो कि महाराष्ट्र की एक डिलीशियस street food है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो सबसे पहले हमें उसल बनाने के लिए मटकी या चौल या किसी भी तरीके का बीन्स भीगा हुआ चाहिए। मैं यहाँ पे तीन चौथाई कप मटकी लेकर रात भर भिगो ली थी। अब हम इसको कुकर में डालेंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच नमक डाल करके कुकर में दो सीटी लगा लेंगे। आप चाहे तो इसको कढ़ाई में भी पका सकते हैं, लेकिन कुकर में जल्दी पक जाएगा, इसीलिए हम कुकर में पकाएंगे। अब मैं इसमें दो कप पानी डाल रही हूँ। कुकर का ढक्कन बंद कर दे और गैस पे इसको चढ़ा दे। ज़्यादा सीटी ना लगाए, नहीं तो दाल के जैसा गल जाएगा। एक या दो सीटी काफ़ी होता है। आप चाहें तो मटकी को भिगो लेने के बाद कपड़े में बांधकर और एक रात इसको रखें तो इसका स्प्राउट्स बन जाएगा, तो और भी अच्छी लगेगी और भी हेल्दी रहेगी। कुकर में दो सीटी लग चुकी है। कुकर को अपने आप ठंडा हो जाने दें। जब तक हमारा मटकी पक रही है तब तक हम मसालों की प्रिपरेशन करेंगे। तो गैस ऑन करके फ्लेम को मीडियम पे रखें। एक कढ़ाई में एक चौथाई कप नारियल का बुरादा यानी कि कोकोनट पाउडर ले ले। इसके जगह आप सूखा नारियल को घिस कर एक चौथाई कप ले सकते हैं, या फिर ऐसे कोकोनट पाउडर घर पर बनाना चाहते हैं तो आई बटन पे क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं। ये सूखा नारियल अगर घर पे रेडी रहता है तो कोई भी रेसिपी बनाना easy होता है। बातों बातों में हमारा नारियल बहुत ही अच्छे से ब्राउन भून चुकी है। इसको मैंने एक बाउल में ले लिया है। सेम कढ़ाई में मैं ले रही हूँ एक बड़ा चम्मच तेल। इसमें डालेंगे एक बड़ी साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को मैंने पतले पतले स्लाइसेस में काट लिया है। आधा इंच का अदरक छोटे छोटे काट कर ले लेंगे। 10 से 12 लहसुन के कली ले लेंगे। अगर बड़ी वाली लहसुन की कली ले रहे तो 5 से 7 काफ़ी होगा। प्याज को हम ब्राउन भून लेंगे। और ये देखिए प्याज ब्राउन भून चुकी है तो इसमें डाल रही हूँ एक टमाटर कटा हुआ। टमाटर को थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाने तक भून ले। नमक डाल देते हैं थोड़ी सी ताकि टमाटर जल्दी गल जाए। ध्यान रखें हमने मटकी को उबालते हुए एक चम्मच नमक लिया था, तो इसमें मैं अभी आधी छोटी चम्मच से थोड़ा सा कम नमक ले रही हूँ। मसाले भून चुकी है। एक मिक्सर जार में लेकर इसको अच्छे से ठंडा करें। साथ में भुना हुआ कोकोनट पाउडर लेकर इसका स्मूथ पेस्ट रेडी कर ले। ये देखिए हमारा मसाला पेस्ट रेडी है। तो अभी मैंने सेम कढ़ाई में ले लिया है तीन बड़े चम्मच तेल। तेल को गर्म होने दे। अब हम इसमें डालेंगे हमारा रेडी किया हुआ मसाला पेस्ट।
यहाँ पे तेल में कोई भी कंजूसी ना करे फ्रेंड्स, क्योंकि हम बना रहे मिसल पाव, इसकी जो तरी होता है, ये रियल टेस्ट ऐसे तेल में भूनने से ही आता है। अब हम इसको दो से तीन minute low to medium flame पे पहले भूनेंगे। फ्लेम को लो करें, नहीं तो ये उछलने लगता है मसाला तो गिरने लगेगा ऊपर। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, क्योंकि ये रेसिपी थोड़ी सी स्पाइसी ही अच्छी लगती है। एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक बड़ा चम्मच डाल देंगे धनिया पाउडर। बस इसमें ज़्यादा कुछ मसाला नहीं जाता है। अच्छे से इनको मिलाकर और थोड़ी देर भुनेंगे। धीरे धीरे आप देख रहे हैं इसकी कलर चेंज होती जाएगी। तो इसको लगातार चलाते हुए भुने। लगातार चलाते रहना है, वरना ये तले पे लग सकती है। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच होममेड गरम मसाला पाउडर। आप इसके जगह किचन किंग मसाला या फिर बाहर का गरम मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। अभी देख सकते हैं मसालों का कलर कितना अच्छे से एकदम ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें हमारा उबला हुआ मटकी को डाल देंगे। इसमें मैं डाल रही हूँ दो से तीन कप पानी। मैंने मिक्सर जार में थोड़ी सी पानी लेकर रखा था, ये भी मैंने ऐड कर लिया है। पानी की कंसिस्टेंसी ऐसे चेक करें, एकदम पतला सा ग्रेवी होना चाहिए, इसका तरी होना चाहिए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो छोटे छोटे टुकड़े गुड़ का। गुड़ ऑप्शनल है, अगर डालेंगे तो ये स्पाइसीनेस को बैलेंस करेगा और इसका कलर थोड़ी सी इन्हांस करेगी, इसीलिए अच्छे से मिला देंगे। फ्लेम को लो कर दे, ढककर सात से आठ मिनट के लिए इसे पकने दें। तो अभी पकते हुए इसको सात से आठ मिनट हो गया है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। मैं इसको सुबह सुबह बना रही हूँ और इतनी अच्छी खुशबू और मुझे तो और ज़्यादा भूख लग गई है। देख सकते हैं इसकी तरी कितनी अच्छी है। वाह चलिए अब हम इसको सर्व करते हैं क्योंकि इसका सर्व करने का तरीका भी अलग है। तो पहले ऐसा एक कोई प्लेट ले ले जो ज़्यादा हाइट ना हो और थोड़ी सी फ्लैट भी हो और इसमें ये मटकी को डालेंगे। अभी इसमें तरी ना ले, यानी कि ग्रेवी ना ले, सिर्फ़ मटकी ले, इसका बेड यानी कि लेयर बनाए। इसके ऊपर डालेंगे फरसान। फरसान का एक लेयर बनाने के बाद इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, इसका भी एक लेयर बनाएँगे। उसके बाद थोड़ी सी कटे हुए धनिया पत्ता डाल देंगे। ऊपर से हमारा जो ग्रेवी तरी के साथ ऐसे डालेंगे। ग्रेवी थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए क्योंकि पाव के साथ हम इसको सर्व करेंगे। ऊपर से थोड़ी सी और फरसान डालेंगे। फाइनली और थोड़ी सी कटा हुआ प्याज और धनिया पत्ता डालें और इसको पाव और कटा हुआ नींबू के साथ थोड़ी सी ग्रेवी के साथ सर्व करें। ऐसे सर्व करते हैं मिसल पाव। उम्मीद है आज की रेसिपी आप सबको पसंद आई होगी।
रेसिपी पसंद आ ही गई है तो लाइक करने में क्या कंजूसी, लाइक कर दीजिए वीडियो को। और ये होममेड पाव की रेसिपी आपने देखा है कि नहीं? नहीं देखा तो अभी आई बटन पे क्लिक करें और ये बिना ईस्ट के बनाए हुआ पाव की रेसिपी देखें और बनाकर ये मिसल के साथ सर्व करें। आज की रेसिपी पसंद आई है तो शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कमेंट करें, सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।